हमारे प्राइमिस्टर नरेंदर मोदी ये बहुत election जीतते हैं कुछ आदत सी हैंने election जीतने की पर इसे क्या बात है जो इतने election जीत रहे हैं भक्त कहते हैं कि ये उनका करिश्मा है haters को वैसे तो कोछ समझे नहीं आया आज तक कि वो क्यों election जीत रहे हैं पर वो भी अपनी एक theory बताते हैं कि हिंदू-Muslim डिवाइड करते हैं इस वज़े से जीत रहे हैं इस पर माय आज अपने बात आपसे कहना चाहता हूँ मेरा ये मानना है कि नरेंदर मोदी नाम का कोई शक्स है ही नहीं ऐसा कोई आदमी है ही नहीं He is just a face to express a deep anguish इस देश के अंदर इस देश के subconscious में कुछ बहुत गहरे जख्म है कुछ बहुत दर्द है कुछ betrayal हैं कुछ धोगे हैं उनको express करने का कभी मौका नहीं मिला था इस देश को एक मौका मिला उस मौके का नाम है नरेंदर मोदी सवाल ये है कि ये गंगा जमनी तहजीब ये कौमी यगजहती ये भाई चारा ये गुल्दस्ता ये कितना सच है हिंदू-मुस्लिम में दरार है या नहीं मिस्ट्रस्ट है या नहीं ये सब कुछ ठीक है ये सिर्फ बाते मोदी ने फैलाई है क्या ऐसा है आज हम इसको टेस्ट करेंगे इस सवाल को आज हम टेस्ट करेंगे क्या आपको मालूम है सन अठा सो से इस देश में हिंदू-मुस्लिम दंगे हो रहे हैं उन्नी सो चब्यस में पूरे देश में दंगे हुए थे achieve जिर्फ जमनी सोून से दंगे हो से दंगे हो क्या है जल यह एक और देखते हैं और गांधी जी हमारी लीटर थे हम सब उने प्यार करते हैं बहुत आधर करते हैं कौई समें डाउबड निहीं अम्बेडकर से गांधी जी का एक बार टकराव वो तो गांधी जी ने आमर अनशन कर दिया अम्बेडकर के घर के सामने यह बात है 1932 की आखिर में अम्बेडकर को जुगना पड़ा पूना पैक्ट हुआ और अम्बेडकर ने एक बात कही जो बहुत प्यारी है जो मैं गेलील कितनी प्यारी बात थी उस आमर अनशन से मेडकर को जुखना पड़ा 1939 कॉंग्रेस का दिवेशन तिरुचली सुभास्चंद बोस जीत गए थे कॉंग्रेस अध्यक्ष के लिए सीतरमय आर गए थे लेकिन गांधी जी ने कहा कि नहीं बोस नहीं मनेंगे वरना मैं छोड़ दूँगा कॉंग्रेस ये वो बहुत कुछ टेंटरम फ्रो किया तो सुभास्चंद बोस ने त्याक पत्र दिया यहां भी गांधी जी के जिद्ध आगे आई अंग्रेजों के खिलाफ भी उन्होंने भूग अरताल करी तो अंग्रेजों को जुकना पड़ा तो लोगों के दिल में यह सवाल है मेरे दिल में सवाल था जब मैं 7th 8th standard में था तो मैंने अपकी teacher से पूछा था जब जिन्ना ने कहा कि इस देश का partition होगा बटवारा होगा तो गांधी जी ने उसके घर के सामने आमर नंचन क्यों नहीं किया इस सवाल का जवाब कौन देगा मुझे एक डेड़ करोड लोग यहां से उजड़के भागए वहां से उजड़की यहां है पूरी human history में इससे ज्यादा डेजरस इससे ज्यादा खतरनाक चीज कुछ नहीं हुए शायद वो रवांडा तूटसी में जो problem होई वो ही इसकी टकर की problem होगी सेंक्डों सेंक्डों औरतों को नंगा करके सड़क पे चलाया जाता था उसे पिंड यात्रा कहते थे इतनी दर्दनाक चीज़ बट यह हुआ क्यों and who failed किस वज़े से इतना बड़ा partition हुआ सिर्फ एक वज़े से कि Muslims ने कहा हम आपके साथ नहीं रहेंगे और आप बकवास साज भी करे जा रहे हो गंगा जामनी तैजिजिव की कौमी एक जाती की 20 लाख लाशें गिर गए आप अभी दी सच का सामना नहीं करोगे उसके बाद जो partition से लोग आए यहां बहुत सारे शहरों में रहे और अगले 20-25-30 साल बड़ी गरीदी में रहे ना उनके पास पैसे थे ना कैम्प बोल दिया जाता था महां कैम्प में रहते थे बहुत तकलिफों से उन्होंने 20-30 साल बिताए अब तो वो लोग नहीं है गुजर गए लेकिन उनकी वो दर्द की वो जो रॉंपे खड़े कर देने वाली उनकी कहानिया थी वो कहानिया जिंदा है वो लोग जिंदा पर वो कहानिया इस देश के सबकॉंशिस में चली गई है कलेक्टिव सबकॉंशिस में वो कहानिया है इसलिए जो आप हिट्रेड देखते हैं हिंदू-मुस्लिम की वो बड़ी एबस्ट्रेक्ट सी हिट्रेड है उसके कोई शेप नहीं है आप मालूम भी नहीं पड़ता कि इस वज़स या किस चीज के लिए पर वो है फिर आजादी हो गई सरकार बन गई कॉंस्ट्रेशन आ गया उसके बद फिर अजीब अजीब सी चीजे होने लगी इस देश में शरीया की बाते होने लगी चार शादियां कर सकते हैं हां कर सकते हैं शाह बाना आती थी तो पुर पूरा पार्लियमेंट उल्टा लटक जाता था सुप्रीम कोड को दबाने के लिए ये कुछ अजीब-जीब सी चीजे होने लगी इस देश में तो कभी ये क्यों नहीं कहा गया कि हां हम शरीया पूरी तरह लागू करेंगे हिंदू चोर जेल में जाएगा मुसलमान चोर के हा तो उनुने सारे टेक्स्ट बूक अपने हिसाब से लिएक सारे रिशेस के वास-चांशलर्स और yNCRT,ybs,c सबके एड्स उनों ने अपने आदमी बढ़ती करने शुरू किया उन्ही लोगों को पदमश्री देना शूरू किया उन्हीं लोगों को तमाम को सब और तमाम तरह की वोई चीफ गेस्ट बनते थे जलसों में, सारी टेक्स्ट बुक वैसी छपने लगी, जहां बस यही बताया जाता था कि देदिया में आजादी बिना खड़क बिने ढाल और वो जवाला नहरू या फूल लगाते थे और उस बच्चे उने चाचा नहरू क अंट्रोल किया, और खुद वो बड़े मज़े से रोजा इफ़तार की पार्टियों में जाते थे, वो पार्टियां जहां यह बताया जाता था कि कोई भी इस ट्रस्ट नहीं है इन दोनों कौमों की बढ़िया दावते खा रहे थे, रोजा इफ़तार कर रहे थे, कॉंग्र जो 47 में इंडिया छोड़ के चले गए, माल लेजिए आजादी के बार वो यहीं रह जाते, माल लेजिए, जैसे South Africa में वहां से जब अंग्रेज छोड़ के गए, तो सारे अंग्रेज छोड़ के नहीं गए, बहुत सारे अंग्रेज वहीं रह गए, अफरीका में, आप उनक अंग्रेज वहां से छोड़ के नहीं रह गए, खैर, नेंसल मंडेला नहीं को इतना खुबसूरती से हैंडल किया, कि उस देश में भी बना पार्टिशन होता, और ऐसा ही खून बैता, बर वो इतने ही स्मार्ट लिए उन्होंने हैंडल के वो यह अलग कहानी है, पढ़िए तीस साल बाद एक पॉलिटिकल पार्टी पैदा होती, जो उनके वोट की फिशिंग करती, और हम यह समझाया जाता कि हिंदुस्तानी और ब्रिटिशर्स में कभी कोई जंजट था ही नहीं, देवर फ्रेंड्स, देवर हैपी, हम मिलके होली दिवाली इद मनाया करते थे, औ यह सब exaggeration है, राइट विंगर्स ने पैदा किया है, अगर अंग्रेज़ों के भी वोट यहां पे होते तो, तो यह जूट चलता रहा, और हिंदूस गाट सिक आफिट, पर कहने का कोई रास्ता नहीं था, कोई आउटलिट नहीं था इस बात को कहने का, कोई ऐसा चेहरा नह पहती से हमारी बात सुनेगा, अब यहां मैं थोड़ी सी डिटूर लेना चाहता हूँ, कॉंग्रेस ने इस देश की बहुत सेवा किया है, अगर इतनी modern outlook के नहरुजी ना होते, तो देश यहां तक ना पहुंशता है, उतनी भेंकर गरीबी में, जब दंगे भी थे, वार भ बहुत बड़ी करी, एक इतनी बड़ी चीज को, elephant in the room जिसको बोलते हैं, dinosaur आपके सामने खड़ा था, आप उसे address, उसका solution निकाल पाई, कम से कम हां तो कहते, dinosaur खड़ा है, और जूट ऐसे ऐसे चलाए, जैसे काश्मीर के बारे में जूट चलाया, 370 का तो कुछ हो नहीं सकत यह तो दलाल टाइप के लोगों ने 1.5 साल बाद पौने 2 साल बाद लाए 370, और अमबेड कर ने साफ साफ मना किया, कि नहीं है यह 370, नहीं लगा हूँगा, इतनी खराब है यह, फिर भी लगा दिया आपने, जबरदस्ती ठोंग दिया आपके, अब मैं अपनी बात पे वापिस आता हूँ कि नरे नर्मोदी कोई आदमी है ही नहीं, यह वो खूंटी है, जिस पे इस पूरे देश ने अपना यह जो बरसों का गुस्सा है, 50 साल का नहीं, 1500-200 सालों का गुस्सा टांगना शुरू कर दिया उस खूंटी पे, डिसकेशन स्टार्ट हैपनिंग, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर, बंदा बहादुर, भाइमती दास, हकीकत राय, गुरु गोबिन सिंग, आपने नाम सुने, सिख्ख गुरु उनके साथी, जब हिंदु कॉम इसलामिक रूलर से बहुत परेशान थी, फोस कन्वर्जन हो रहे थे, गरम तवे पे जिंदा भून दिया, किसको आरे में से बीच में से काट दिया, किसको रूई से बांद के जला दिया, किसके बच्चों को दिवार में चिनवा दिया, किसके बच्चों के दिल निकाल के बाप के मुँँ में ठूस दिये, ये सब कहानिया हमने पढ़ी, इनकी क विताएं हम स्टेज पे गाया करते थे जब हम छोटे थे हकीकत हूँ हकीकत को हकीकत जब बताऊंगा हूँ एक लाखों को हकीकत मैं बनाऊंगा इस सारे जुल्म को सहकर हिंदूओं में से एक वारियर कौम पैदा हुई खालसा पर आजादी के बाद टेक्सबुक कॉंग्रेस टेक्सबुक थी शारी इर्फान हवी ग्रोमिला थापर इन समने हमें हिस्ट्री पढ़ने शुरू करी और यह कहा गया कि भाई हम बड़े सेकुलर हैं सेकुलर रहो सेकुलर रहो और प्रोग्रेसिव बाते करो अगर आपने यह सब बाते करी तो बड़े आप कमुनियल कहला कि आज हम उसके उपर चुटकले बनाते हैं बजाए उस कौम का सिर पर बिठाने के हम उसे चुटकले बनाने लगे चलिए यह वक्त भी देखा इस देश ने यहां से प्रॉब्लम शुरू हुई जिन मुस्लिम रूलर्स के हातों हो जिससे पुरे लंबे वक्त में वो जो हम बिल्दान दिये थे जो इतने सेंकड़ो सालों से जो गुर्दवारे बने हुए यह सच्चे हैं कि नहीं है यह मोधी ने बना दिये जाके चुप चुप के 200-300 साल पहले मोधी ने बना दिये अंदर एक कैंसर है इस गुस्से का एक कैंसर है जो इस देश को खाय जा रहा था क्या आप कहते हैं भाई everything is well all is well चली इस problem के एक और तरह से देखते हैं तो इभारत पाकिस्तान बंगलादेश तीनों को मिला दें तो करीबन करीबन 50 करोड़ मुस्लिम लोग हैं यह आपे रहते हैं यह कहां से आए इतने मुस्लिम तो अरब में भी नहीं है मिडल इस में इ तीस साल से जजयादा जोर पकटा इस नरेटिव ने 25 साल से कि यह प्यार से कंवर्ट हो गए यह इंदूी तैंप्यार से कंवर्ट होगे वर इगृष्ग यह इकाहागै सुफीसंत आते थे दरवेश फ़कीर वकीर आते थिर लोग प्यार से इसमपल देता हूं जैसे हमारा एक बहुत बड़ा देश था है ऐसे बहुत बड़ा देश था पर्शिया महां पार्सी रहते थे और वो कलाओं में ट्रेड में एडूकेशन में बहुत उपर देश था उसकी वो पूरी सिविलिजेशन बहुत हाई पे थी यह मेडिल एजीस की बात है मुस्लिम्स का अटैक हुआ करीबन 25-30 साल में एक भी पार्सी जिन्दा नहीं बचा सारे देश चोड़के भागे मर गए लूट हत्या बलातकार और 25-30 साल में एक नया इसलामिक मुल्क बन गया बाद में जिस मुल्क का नाम पड़ा इरान सारे पर्शिंस कहां गए कुछ भाग के तो हिंदोस्तान भी आगे थे वो प्यार से कनवर्ट हो गए ऐसा प्यार इस दुनिया ने कई बार देखा है अफ्रीका में एशिया में ऐसा प्यार 25-30 कंट्रीज ने बरदास्त किया है और वो 25-30 कंट्रीज टोटल इसलामिक बन ग कंट्रीज जो बगदादी करता है खलीफा खलीफा ऑपने समराज्य बनाते हैं सिर्फ मुस्लिम होते है और अगर गयर मुस्लिम है तो उन्हें डिम्मी बनिके रहना पड़ेगा खत्म होके रहना पड़ेगा वह गेलिफ है इसलाम की काश्मीर में हिंतुस्तान में कैलिफ ह है कि 1921 में मालाबार में दंगा हुआ था वहां भी कैलिफेट बनाने की कोशिश की गई थी कुछ पचास अजार या एक लाख हिंदू को भार निकाल दिया था वहां से फोर्स कन्वर्जन किया था तो तब नहीं बना पाई लेकिन आज काश्मीर में कैलिफेट है ध्यान रख तहजी पे सेमिनार कर रहे थे और इस तरह की तमाम रोजा इफ्तार की दाफते चल रही थी एपी एज़्यवडी वस एपी और जो पूरी तरह इस्लामीक नहीं बना उसके टुकडे होए जैसे हिंदुस्तान के टुकडे होए और आपकी हमारी जिंदगी में हमारे life time में स् इतने मूर्ख हैं कि दुनिया में क्या हो रहा है आपने कभी देखा ही नहीं यह आप जोते हैं यह आप दलाल हैं अगर आप इस पूरे प्रोसेस को मना करते हैं कि यह नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था यहां तो बड़ी गंगा जमने तैजीब थी आप इन सब में से एक हैं य ऐसे 10-15 परिवार उसके आसपास होते हैं इसके बाद आप कॉलिज आपका कॉलिज स्कूल कॉलिज जहां पचास सौ सूडेंट हैं जिसमें कुछ दोस्त हैं जो आपके साथ ट्रेवल करते हैं जिन्दगी बर फिर आपका महला आपकी कॉलोनी वहां भी आप 10-20 परिवारों जानते हैं यूँ कहें एक आदमी मोटा मोटा 700-800 हजार लोगों की ख़बर उसको होती है डिरेक्ट खबर चाहें मिले ना कोई बहुत दूर रहता है लेकिन हाँ पता लगता उसकी शादी हो गई उसके बच्चा हो गया डैथ हो गई कुछ बहुत अच्छा हो गया बहुत से एक्साइज करता हूँ पिछले 20-30-50 साल में ये इन हजार लोगों में से कितने लोग मुस्लिम बनें कितने लोग कनवर्ट हो गई आंसर मिलेगा जीरो क्या हुआ सारे सूफी दर्वेश फकीर रेटायर हो गए आईपेल देखने चले गए इसलाम की कशिश खत्म हो गई दोस्त जब तक गर्दन पर तलवार ना होना कोई कनवर्जन नहीं होता या बहुत सारे पैसे ना हो कोई कनवर्जन नहीं होता उसके बद पार्लियमेंट पे टैक हुआ और उसमें शामिल अफजर गुरू उसके सम्मान में उसके समर्थन में लोग खड़े हैं हजारो हजारो लोग मुसल्मान खड़े हैं और हमने तब भी कुछ नहीं कहा इस देश में हाहाकार नहीं हुआ मुंबई में कुछ साल पहले आजाद मैंदान में एक रैली हुई किसलिए हुई रोहिंग्याओं के समर्थन में आपका क्या लेने देना है रोहिंग्याओं के समर्थन में और रैली के आखिर में क्या हुआ जो शहीदों के लिए समारक बनाया है फौजीयों के लिए शहीदो ये इन दोनों कौमा में रही और वो एक हेट, वो एक नफरत जो थी वो कभी, it never became a past history distant history, कभी नहीं हुआ वो रोज रहा, कभी वो अवजल गुरू के रूप में आगी कभी क्रिकेट मैच के रूप में आगी कभी कश्मीर, कभी आजाद में आगी वो हमेशा कभी ना कभी उसके new additions आते रहते थे एक और exercise करते हैं आप motorcycle चलाते हैं, car चलाते हैं, cycle, scooter कुछ चलाते होंगे जब भी आप सड़क में जाते हैं, तो थोड़ा संभल के चलते हैं लेकिन आपके शहर के जो Muslim area जब उसमें आप जाते हैं तो कुछ extra संभल के चलते हैं कि नहीं extra संभल के, कि अगर यहां लग गई तो extra पिटाई होगी वो जो fear है आपके अंदर, वो जो डर है वो कमाल की चीज है जिसको देश कहता है नहीं एक system कहता है नहीं लेकिन आपके अंदर है करोड़ों लोगों के अंदर है, सौ करोड़ों लोगों के अंदर है वो डर और एक आखरी exercise जब भी आपको कोई ज्यान बाटता हुआ आदमी मिले, secular मिले, intellectual मिले गंगा जमनी तहजीब वाला आदमी मिले सब बराबर हैं, सब धर्म हैं तो उसको कहिएगा, चलिए एक पेज पे लिखते हैं गीता, बाइबल, खुरान, सब एक जैसे हैं जीस, राम, क्रिश्टन, पैगंबर, मौहमद, सब एक जैसे हैं ना कोई छोटा, ना कोई बड़ा सब प्यारे इंसान है, सब बढ़ियां है सब बराबर हैं, एक पेज पे लिखके उसे बोली ज़रा दो-चार मुस्लिम से साइन कराके ला ऐसी चीं की आवाज आएगी उस इंटेलिक्चुल की आपके बाद जिन्दगी में दुबारा नहीं आएगा वो एक मुसल्मान के साइन नहीं करा सकता है इस बात पर यह सारा ड्रामा हमारे लिए है यह तो जहां से मैंने बात शुरू कर रहे थी कि यह जो गुस्सा है यह कई सौ साल का गुस्सा है जिसको वेंट नहीं मिला कभी, निकलने की जगा नहीं मिली और यह जो बार-बार दंगे होते है न यह उसकी EMI है and coming back to the point, मोधी वोई आदमी ही नहीं मोधी वो मौका है और वो गैरेंटी है कि इस बार जब शाहबानों पार्लेमेंट में आएगी कि हलाला हो गया, कि चार विवा हो गया, कुछ हो गया इस बार पार्लेमेंट ब्लैक में नहीं होगी वो एक शक्स नहीं है, वो एक इमोशनल बाम है एक इमोशनल मलहम है जिसकी इस देश को कई सौ साल से ज़रत थी और अगर आप सोचते हैं कि एक आदमी क्या कर सकता है तो दोस्त कैसे आकाश में सुराख नहीं हो सकता एक पथर तो तब्यत से उच्छा लो यारो